Hello and a very good morning आप सभी को। Welcome to SSC Adda 24/7 and this is Radhika Gupta. सभी को राम राम, राधे राधे और जय श्री कृष्णा। भाई कैसे हो आप सभी? एक बार जल्दी से आ जाओ, सेशन को शुरू करते हैं एक बहुत ही शानदार टॉपिक के साथ। जैसा आप सभी जानते हो कि हम लोग एकदम बेसिक से हर एक टॉपिक को पढ़ रहे हैं, उसके कॉन्सेप्ट विद थ्योरी। तो एक बार जल्दी से आज के सुनहरे से टॉपिक को, जेनेटिक्स को भी शुरू कर लेते हैं। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। सागर, सरगम, मोनू सभी आ चुके हैं। तो भाई जल्दी से चैनल को जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया है वो ये काम जरूर कर लेना। मैम की क्लास रोज सुबह 11 बजे होती है। आप सभी को ये काम करना है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंच पाए। चलो नेक्स्ट थिंग मैम, यहाँ पर आज का जो हमारा टॉपिक है ना, इसको थोड़ा सा बेसिक से करेंगे, इसलिए पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ चुका है। जल्दी से ट्राई करना कि बिना किसी देरी के आंसर कर दो फटाफट से। चलो रवि, सागर सभी जैसे कि जुड़ चुके हैं, और जिसने भी अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया है वो इस काम को जरूर करना कि मैम हमें हर एक स्टूडेंट तक इस क्लास को पहुंचाना है ताकि किसी के भी जो भी एग्जाम्स हैं उनमें कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी भी प्रकार की ना हो। हाँ जी बिल्कुल राइट आंसर इस क्वेश्चन का सबका आना चाहिए। Who is known as the father of genetics? अगर हम जेनेटिक्स की बात कर रहे हैं, चलो स्टडी कर रहे हैं पंकज गुजराती जी, चलिए बहुत बहुत बढ़िया जी, आपको एक एक चीज बेसिक से आई होप कि क्लियर हो जाए। अब मुझे जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कर दो सभी एक बार मिलकर के कि मैम क्या यहाँ पर सही उत्तर इसका हो जाएगा। जनक के बारे में जब भी बात आएगी biology में ये क्वेश्चन जरूर देखे जाते हैं कि अगर जेनेटिक्स का यानी कि आनुवांशिकी का जनक पूछ रहा है तो भैया जेनेटिक्स के बारे में सबसे पहले खोज करी थी मटर वाले अंकल, जिन्हें हम ग्रेगर मेंडल के नाम से जानते हैं। इनका पूरा नाम आपसे पूछ सकता है, इनका पूरा नाम आपसे पूछ सकता है Gregor John Mendel. Gregor John Mendel इनका पूरा नाम लिखता है। कभी कभी लिख देते हैं जी जे मेंडल के नाम से भी, ठीक है। इन्होंने मटर के ऊपर एक्सपेरिमेंट किए थे, तो भाई हम इन्हें कॉमन सी भाषा में मटर वाले अंकल के नाम से भी जनरली जैसे मुझे याद रहता है ऐसे भी हम इनको याद रख सकते हैं। तो पहले क्वेश्चन जेनेटिक्स के जनक कौन है मैम? ग्रेगर जॉन मेंडल यहाँ पर कहे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आओ। Who coined the term mutation? सोच के बताना भैया, who coined the term mutation? करो करो जल्दी जल्दी से आंसर करो एक बार। जो भी साथी नहीं जुड़े हैं एक बार सेशन को शेयर करना ना भूलें भाई, सभी अपने दोस्तों तक अपने साथियों तक जरूर एक बार शेयर कर दीजिए।
चलो G J Mendel very good, A option आपका यहाँ पर करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए और नेक्स्ट क्वेश्चन का सही उत्तर एक बार मुझे सभी लगा दीजिए, क्या यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। बहुत सुंदर। अरे तुम लोग बड़े कंफ्यूज रहते हो हैं, इस इतना कंफ्यूजन क्यों, सारे मिक्स वैरायटी के आंसर। चलो क्या होगा मैम, सबसे पहले म्यूटेशन। अब पहले तो मुझे ये बताओ म्यूटेशन से तुम क्या समझते हो मैम? डीएनए हमारे जितने भी है ना, इनमें अगर सडनली किसी भी पर्यावरण या किसी भी अन्य कारण की वजह से कोई भी चेंज आता है उसको हम म्यूटेशन कहते हैं। ये उत्परिवर्तन के नाम से जाना जाता है। इसकी खोज सबसे पहले, इसको टर्म सबसे पहले किसने दिया था? ह्यूगो डी व्रीज ने इस शब्द को यहाँ पर दिया था। ठीक है, सबको क्लियर हो रहा है ना कि म्यूटेशन क्या है मैम? डीएनए में आया हुआ कोई भी अचानक से चेंज आ रहा है, ये याद रखना। बदलाव तो है मगर वो बदलाव कैसा है मैम? अचानक से आ रहा है, उसी को हम उत्परिवर्तन के नाम से जानते हैं। किसने टर्म दिया मैडम? यह है ह्यूगो डी व्रीज ने दिया था। चलो हाँ, तुम्हें अब मिलर, यूरे सब याद आएंगे। याद करो इस क्वेश्चन को, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में आनुवांशिक होने वाले जीन में अचानक के परिवर्तन को क्या कहा जाता है? मैम आपने ना हमें घुमा दिया, कंफ्यूज कर दिया। हो गए क्या कंफ्यूज, ये बताओ? नहीं हो गए अगर समझोगे मैम, यही तो आपने अभी हमें बताया था कि अचानक से अगर एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में आनुवांशिक होने वाले जीन यानी कि ट्रांसफर होने वाले जीन में क्या देखा जा रहा है, अचानक से परिवर्तन देखा जा रहा है। तो हाँ जी मैम, उसी को हम म्यूटेशन के नाम से जानते हैं। हिंदी में इसको उत्परिवर्तन कहा जाएगा। अमित यदुवंशी जी गुड मॉर्निंग। चलिए जय श्री कृष्णा हो गई है। एक बार यार क्वेश्चंस पे ध्यान दे लो, ये सारे क्वेश्चंस हो सकता है आपको एग्जाम में मिल जाए, फिर कहोगे मैडम आपने तो बताया ही नहीं। क्लास स्टार्ट होती है रितिका डेली सुबह ग्यारह बजे, मैम की क्लास का कोई टाइम चेंज नहीं है, रोज सुबह ग्यारह बजे मैम आपको यही मिलेंगी, सेम टाइम सेम जगह पर। इसी के साथ आप भी मुझे यही मिलने चाहिए, सेम टाइम सेम जगह पर, ठीक है। कभी तुम गायब हो जाते हो, है ना, तुम ही लोग गायब होते हो, देखो मैम तो आपके लिए यहीं रहती हैं। चलो अब जल्दी से आंसर करो, क्या इसका यहाँ पर सही आंसर होगा, फटाफट से करो। वेरी गुड, चलिए जल्दी से आंसर आना चाहिए। हो गई गुड मॉर्निंग, वेरी गुड। क्या है मैम, लिंकेज की खोज किसने करी थी? लिंकेज मतलब आपस में जब जीन रहते हैं ना, देखो अगर ये जीन है, ठीक है मैम, ये दोनों जीन्स का इनके बीच में जो इंटर रिलेशन है ये कितना पास है और कितने ही ज्यादा दूर है, इसकी खोज किसने करी थी या इसकी डिस्कवरी किसने करी थी, वो हम बेटेसन का नाम यहाँ पर देंगे। और बेटेसन वही हैं जिन्होंने जीन शब्द को भी यहाँ पर गढ़ा था। तो ए आंसर नहीं होगा, ब्लैस्कली नहीं होगा, क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पर? बिल्कुल सही भाई, बेटेसन ने देखो खोज करने की बात कर रहा है, मैं बोलूं डिटेल में किसने पढ़ा तो आप बता सकते हो मैम यहाँ पर मॉर्गन साहब भी आएंगे, मिलर साहब, मॉर्गन साहब भी आएंगे, ठीक है, ह्यूगो डी व्रीज साहब भी आएंगे। तो चीजों को समझो कि क्वेश्चन क्या है। हाँ क्वेश्चन क्या है? और जो तुक्के लगा रहे हैं, चलो इसमें नहीं तो इसमें तो मिलर मुलर होगा ही। ये जो मिलर और यूरे का एक्सपेरिमेंट था ना, ये एवोल्यूशन में था, जब उन्होंने 18 दिन अमीनो एसिड्स को बनाने में प्रॉपर डिस्कवरी करी थी। उन्होंने 18 दिन तक हाइड्रोजन, अमोनिया और मीथेन को रखा था एक सेम टेम्परेचर में, सेम एनवायरनमेंट में जो एटमॉस्फेयर में रहता है, और फिर उन्होंने देखा कि वही आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट के अंदर अमीनो एसिड्स की खोज हुई थी। वो स्टैनले मिलर और हेरोल्ड सी यूरे ने एक्सपेरिमेंट किया था, ठीक है। मुलर ये था, मुलर भी नहीं था, वो मिलर था। मिलर के नाम से याद रखना, ये एक्सपेरिमेंट जो इन्होंने किया था मिलर और यूरे ने किया था। इन्होंने आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट, पूरा पर्यावरण एक तरीके से बनाया था, टंगस्टन की इलेक्ट्रोड दी थी ताकि लाइटनिंग भी हो जाए, पूरे पर्यावरण की डुप्लीकेट एक कॉपी बनाई थी। और उसी के साथ इन्होंने 18 दिन एक्सपेरिमेंट करने के बाद अमीनो एसिड की खोज करी थी, ठीक है। ग्लाइसिन, एलानिन और सिस्टीन वहां देखे गए थे। बेटिसन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही बेटिसन। और ये मिलर और यूरे जो आप बता रहे हो, ये मिलर, स्टैनले मिलर जो थे वो टीचर थे और इनके स्टूडेंट थे हेरोल्ड सी यूरे। इन दोनों ने मिलकर ही एक्सपेरिमेंट किया था, है ना। एक हमारे स्टूडेंट है, आंसर ही गलत बताते हैं, ये हमारे साथ कैसे डिस्कवरी में आएंगे। चलो जल्दी से आंसर करो। Thymidine dimer formation in DNA is caused by, DNA में थाइमिडीन का डाइमर बन जाता है, यह किसके कारण देखने को मिलता है? जल्दी से आंसर कर देंगे एक बार सभी फटाफट से। Questions again I am saying कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों के हर एक एग्जाम में आने की संभावना है। हाँ, और जो NTPC CBT 2 first phase clear कर लिया बहुत आसानी से, सेकंड फेज में डट के मेहनत करना, ये मत सोचना कि जितना आसान फेज 1 था उतना ही मैम फेज 2 निकाल लेंगे। थोड़ी स्ट्रैटेजी के साथ अच्छे तरीके से मेहनत करो। और यहाँ पर सही उत्तर आप लोगों ने जो लगाया है बहुत खूबसूरत मैम, क्या हो जाएगा? अल्ट्रा वायलेट रेज यहाँ पर हो जाएंगी। क्या क्या होता है भाई, देखो थाइमिडीन का डाइमर बन जाता है डीएनए में। थाइमिडीन क्या है मैम, एक तरीके से नाइट्रोजनस बेस था थाइमिन, उससे बना थाइमिडीन जो कि एक न्यूक्लियोटाइड है, और उसी का जब डाइमर यानी कि वह दो स्ट्रक्चर्स आपस में मिल जाएंगे उसी को हम क्या कहते हैं, अल्ट्रावायलेट रेस के कारण होने वाली प्रक्रिया कही जाती है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, बिना कैप्सिड लेकिन केवल न्यूक्लिक एसिड वाले वायरस को क्या कहा जाता है? The virus without capsid but उसके अंदर केवल और केवल न्यूक्लिक अम्ल पाया जाएगा, तो आप उसको क्या कहेंगे? जल्दी से बताइए एक बार। वायरस तो है मैम, उसके अंदर कैप्सिड बाहर वाला प्रोटीन नहीं है, बट उसके अंदर न्यूक्लिक एसिड पाया गया है। तो मैम अगर न्यूक्लिक एसिड है ना तो बस नाम आप उसको न्यूक्लियोइड भी तो दे सकते हो, क्यों नाम किसी और के जाना। अगर उसमें न्यूक्लिक एसिड है तो आप उसको, यानी कि डीएनए है या आरएनए है, दोनों में से ही कोई एक होगा, या तो डीएनए होगा या आरएनए होगा। इसी के लिए नाम क्या पड़ गया, न्यूक्लियोइड, इसका नाम यहाँ पर पड़ जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है how many pairs of contrasting characters in pea were selected by Mendel. सारे के सारे सही करोगे इस आंसर को, मुझे पता है। मेंडल ने मटर में कितने जोड़े विषम वर्णों का चयन किया था? सबको पता है मैडम, 7 जोड़े। इसका आंसर आपका सबका सही आएगा, है ना।
सबका सही। मैम ऐसे क्वेश्चन दे दो, हम एग्जाम में बहुत खूबसूरती से करके आएंगे, आप थोड़ा सा लेवल टफ कर दो, हमें पता ही नहीं है ये हमने पढ़ा भी है या नहीं। क्या होगा, सात आंसर हो जाएगा। इन्होंने थोड़ी सी कहानी है, ध्यान से सुन लेना। मेंडल साहब यानी कि ये मटर वाले अंकल, इन्होंने मटर के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था। मटर कौन सी ली थी इन्होंने, गार्डन पी, जिसको हम कई बार नाम पूछ लेता है भाई इसका नाम क्या है, पाइसम सेटाइवम कहा जाता है। ठीक है मैम, कह दिया। पाइसम सटाइवम के ऊपर इन्होंने सात अलग अलग कॉन्ट्रास्टिंग जोड़ियां ली थी जिसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था। ये वैसे तो पता है मैथ्स और स्टैटिक्स के स्टूडेंट थे, बट इनका इंटरेस्ट था हाइब्रिडाइजेशन में कि किस तरीके से अगर मैं दो सुपीरियर क्वालिटी की ब्रीड्स को मिलाऊंगा तो क्या नया प्रोडक्ट बन के आएगा। बस इनके इस इंटरेस्ट की वजह से ना ये चले गए अब्रॉड और वहां जाके ये पूरा हाइब्रिडाइजेशन के ऊपर पढ़ के आए थे सात साल तक, और आने के बाद ये एक चर्च में मॉन्क बन गए थे और फिर इन्होंने एक्सपेरिमेंट किए थे सारे। इन्होंने अपने चर्च के पीछे ही जो बाग था, जो एरिया था जहाँ प्लांटेशन हो रही थी, वहीं से मटर उठाई और उसके सात अलग अलग कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स को इन्होंने अध्ययन किया था। ठीक है, सात ऑप्शन में ही नहीं है, ये पहला ऑप्शन है तो भैया सात। चलो नेक्स्ट बताओ, DNA differs from RNA in having which nitrogenous base. Ma'am मेरे पास एक डीएनए है, ठीक है भाई, आपके पास एक आरएनए भी है। मैम इन दोनों में ऐसा कौन सा नाइट्रोजनस बेस है जो इन दोनों को अलग कर देगा? जल्दी से आंसर करो एक बार। हाँ ये एक्सपेरिमेंट टेंथ क्लास में है, बिल्कुल है। अरे ये बेसिक चीज है, इसीलिए तो मैं आपको बोल रही हूँ, अगर आपका बेस क्लियर नहीं है तो फिर एडवांस लेवल पे मैं अभी तुमसे डायरेक्ट क्वेश्चन कर लूँ, तुम कैसे बताओगे? इसलिए मेक श्योर कि आप चीजों को थोड़ा सा समझो, ठीक है। हाँ जी, अब जल्दी से बताओ मैम। देखो यहाँ पर ना डीएनए में भी होता है एडेनिन, डीएनए में ग्वानिन भी है, डीएनए में साइटोसिन है और डीएनए में थाइमीन है, ये चार पाए जाते हैं। मैम आरएनए में ना ये भी है, ये भी है, ये भी है, लेकिन इसकी जगह पर यूरेसिल यहाँ पर आ जाता है, यानी कि ए, जी और सी, एडेनिन, ग्वानिन और साइटोसिन तो होंगे, मगर ये थाइमीन जो है वो किस में पाया जाता है? केवल डीएनए में। आरएनए में क्या होगा? यूरेसिल होगा। तो पहला डिफरेंस एक तो शुगर का है, एक तो मैम शुगर का है डीएनए आरएनए में, इसमें डीऑक्सीराइबोज शुगर है, इसमें राइबोज शुगर है। मैम दूसरा डिफरेंस इसके अंदर थाइमीन है और इसके अंदर यूरेसिल है। Is that clear? हाँ जी बिल्कुल सही, डी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला कह रहा है human cloning is permitted in Britain for the purpose of. Britain में मानव की क्लोनिंग की अनुमति किस उद्देश्य से दी गई थी? यार बड़ा प्यारा क्वेश्चन आया, आप थोड़ा सा ध्यान देना इधर। मैम प्यारा कैसे है? मैम ह्यूमन की क्लोनिंग क्या होती है, मुझे जल्दी से बताओ, कौन जानता है? अब जैसे लेट्स सपोज मेरे सामने यहाँ पर एड्यूलैब है, लखन जी है, मोनू है, ठीक है, डोरेमोन है। मैंने क्या किया, आप लोगों की सेम हूबहू एक कॉपी बना दी। मैंने आपके जैसा दिखने वाला, आपके जैसे जीन्स वाला एक दूसरा पर्सन क्रिएट कर दिया। मैम आपने हमारा क्लोन बना दिया, तब आप उसको बोलोगे कि वह हमारा क्लोन है, मतलब हम जैसा ही हूबहू दिखाई दे रहा है, उसकी सिर्फ शक्ल, उसकी सिर्फ बॉडी नहीं, उसके अंदर की जो बॉडी में जीन्स हैं, उसके अंदर जो न्यूक्लियस का पैटर्न है मैम, वह सब भी हमारे जैसा ही है। तो ह्यूमन की क्लोनिंग, मानव की क्लोनिंग ब्रिटेन में परमिट कर दी गई थी। मैम किस लिए इसकी परमिशन, किस लिए इसकी परमिशन यहाँ पर मिली थी, मुझे एक बार जल्दी से बता दो। मैम रिसर्च करने को या रिप्रोडक्शन के लिए तो मिलेगी नहीं, इतना तो कोई इंसान फालतू नहीं बैठा। किसके लिए होगी? थेराप्यूटिक्स के लिए। उसके ऊपर जितनी भी दवाइयां हैं, जितनी भी दवाइयां हैं, अगर उनका एक्सपेरिमेंट करना हो या किसी प्रकार की बीमारी को देखना हो, ठीक है। चलो चलो एड्यूलैब जी, अभी क्लास के एंड में मैं आपको डिटेल में बता दूंगी, ठीक है। हाँ, थेराप्यूटिक्स यहाँ पर हो जाएगा। क्या आंसर होगा? चिकित्सीय। अब तुम ये मत कहना मैं मानवांशिक चीजें ढूंढनी थी इसलिए उन्होंने ह्यूमन की क्लोनिंग कर दी। क्या आंसर होगा? चिकित्सीय आंसर यहाँ पर सही होगा। अब बताओ टेस्ट ट्यूब बेबी को कौन सी बात यहाँ पर करेक्टली एक्सप्लेन कर रही है, जल्दी से बताओ। मैम अगर आप कह रहे हो कि टेस्ट ट्यूब बेबी, आपने सबने सुना है टेस्ट ट्यूब बेबी क्या होता है। टेस्ट ट्यूब बेबी, थोड़ा सा ध्यान देना, हाँ थोड़ा सा ध्यान देना और फिर आंसर करना। मैम क्या यह है व्हेन द फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल है, डेवलपमेंट इंटरनल है, क्या आप बोलोगे? तो जब भी बात टेस्ट ट्यूब बेबी की आए तो याद रखना फर्टिलाइजेशन यानी कि निषेचन तो बाहर हो रहा है, लेकिन इसका डेवलपमेंट यानी कि भ्रूण का विकास कहाँ होता है मैम? अंदर की तरफ देखा जाता है। उल्टी कहानी मत कर देना, फर्टिलाइजेशन बॉडी में और निषेचन बाहर, ये पॉसिबल नहीं है। क्या होगा मैम? फर्टिलाइजेशन बाहर होगा, यानी कि मेल गैमीट और फीमेल गैमीट का निषेचन बॉडी के बाहर होगा और उनका जो फ्यूजन होने के बाद भ्रूण का पूरा डेवलपमेंट है वह बॉडी के अंदर देखा जाएगा। गलत ना करो, कोई बात नहीं रितिका। चलो सी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बात समझ में आ रही है ना सबको? कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं है भाई? जल्दी से मुझे एक बार बता दो, चीजें सबको क्लियर है ना? ऐसे ही बेस से समझना है मैम, हमें कहीं नहीं जाना, हमें बहुत ही सिंपल तरीके से हर एक टॉपिक को क्लियर करना है। क्या कह रहा है? समयुग्मजी अप्रभावी और विषम युग्मजी पौधे के बीच में अगर संकरण होता है, अगर क्रॉसिंग होती है तो आप उसको क्या कहते हो? यानी कि क्रॉस किसके बीच में है? होमोजाइगस रिसेसिव बोले तो मैम टी टी, दूसरा हेट्रोजाइगस प्लांट के बीच में, हेट्रोजाइगस मतलब कैपिटल टी स्मॉल टी। एक मटर थी जिसको मैंने स्मॉल टी स्मॉल टी के नाम से लिया, यानी कि पहली चीज तो ये होमोजाइगस है, इसमें दोनों सेम है। हेट्रोजाइगस मतलब दोनों ही अलग अलग हैं। अगर कोई ऐसा क्रॉस यहाँ पर देखा जाए, हाँ अगर कोई ऐसा क्रॉस यहाँ पर देखा जाए तो आप उसको किस क्रॉस के नाम से जानते हो? जल्दी से करो आंसर। ये आपस की बातें करने का तो कोई सेंस ही नहीं है यहाँ पे, है ये बताओ, यहाँ पे तुम कितनी भी बातें कर लो कोई मतलब नहीं है, तुक्के भी नहीं लगाए जा रहे। लगाओ ना तुक्के, जल्दी जल्दी से लगाओ एक बार, फिर देखते हैं क्या यहाँ पे आपका सही आंसर होता है। जल्दी से इसको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसलिए आराम से सोचिए और फिर इसका सही आंसर करिए यहाँ पर कि क्या इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसको हम बैक क्रॉस, टेस्ट क्रॉस या किस क्रॉस के नाम से जानते हैं? देख लो, कर दी ना गड़बड़। बहुत सुंदर, किसके नाम से जानते हैं? जल्दी से सबके आंसर आने चाहिए एक बार।
बहुत सही, डी डी आंसर आ रहा है, डाई हाइब्रिड। नहीं नहीं, देखो देखो सुनो, मोनो हाइब्रिड और डाई हाइब्रिड तो मैडम नहीं है, मोनो हाइब्रिड भी नहीं है, डाई हाइब्रिड भी नहीं है। जो आंसर ये दोनों कर रहे हैं वो तो नहीं है मैम, या तो होगा बैक क्रॉस या होगा टेस्ट क्रॉस। इन दोनों में से अगर मैं बात करूं, हमने होमोजाइगस रिसेसिव लिया है और हेटेरोजाइगस प्लांट लिया है, यानी कि capital T small T into small T small T, इस केस को टेस्ट क्रॉस कहा जाता है। जब हमें टेस्ट करना होता है कि इसके अंदर किस प्रकार के जीन, किस प्रकार के फिनोटाइप पाए जाएंगे। देखो श्री यादव ने बहुत सही आंसर दिया है, है ना, बी तुक्का, जिसका भी बी तुक्का है वो बी एकदम सही है। डी नहीं होगा आनंद जी, डी इसलिए नहीं होगा मैम, डाई हाइब्रिड क्रॉस में हम लेते हैं दो कैरेक्टर्स को, मोनो हाइब्रिड में हमने लिया है एक कैरेक्टर को, तो वो कंडीशन अलग है। हम तो केवल क्रॉसिंग के बारे में पूछ रहे हैं जो इस तरीके से यहाँ पर देखी जाएगी। मैं ले लूं R R Y Y into R R Y Y, तब कहानी बनेगी डाई हाइब्रिड की। मैंने सिंगल हाइब्रिड मोनो हाइब्रिड लिया है तो मैम आंसर क्या हो जाएगा, टेस्ट क्रॉस कहा जाएगा। ठीक है भाई, चलो अगर आपको लगता है इसमें कहीं पर भी कोई भी कंफ्यूजन है तो जेनेटिक्स को डिटेल में भी पढ़ लेंगे, आप एक बार बता दीजिएगा अगर आपको रिक्वायरमेंट है तो। कोई बात नहीं रूपाली, चलो श्री यादव बिल्कुल आपका सही है। अब बताओ नेक्स्ट क्वेश्चन, गुणसूत्र किससे बने होते हैं? मैम ये क्वेश्चन हम गलत कर जाएंगे, जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने सारे तुक्के गलत लगाए थे, ऐसे इस क्वेश्चन में हम सारे तुक्के क्या हर चीज सही लगाएंगे। क्या हो जाएगा? क्रोमोसोम में मैडम एक डीएनए होता है और दूसरा प्रोटीन होता है। कौन सा प्रोटीन होता है रे, जल्दी बताओ कौन सा प्रोटीन होता है? मैम प्रोटीन होता है हिस्टोन। यहाँ पर इस हिस्टोन के ऊपर ही हमारा डीएनए लिपटा हुआ होता है और आगे जाकर के सबसे पहले क्या बनाता है वो न्यूक्लियोसोम बनाता है, और न्यूक्लियोसोम के बाद और ज्यादा जब कॉइलिंग होगी तो एक क्रोमैटिन का धागा बनेगा, क्रोमैटिन का फाइबर बनेगा, एंड then वो बन जाएगा एक क्रोमोसोम, यानी कि एक गुणसूत्र। तुम सोच रहे हो ये जो गुणसूत्र है मैडम इसको बनाने के लिए कितने कितने सारे, इसको बनाने के लिए कितने सारे कॉइलिंग देखी जाएगी, कितनी ज्यादा कॉइलिंग देखी जाएगी। एक डीएनए अकेला था मैम, ठीक है, ये हिस्टोन प्रोटीन है, इसके ऊपर आके लिपट गया, लिपटने के बाद बहुत ज्यादा इस तरीके से अलग अलग हिस्टोन्स के ऊपर कॉइलिंग होगी, वो मिलकर के न्यूक्लियोसोम की फॉर्मेशन करेंगे, फिर क्रोमैटिन बनेगा और बाद में एक गुणसूत्र प्रॉपर बनकर के तैयार होता है। Is that clear to all? अगर है ना तो मैम आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which chromosome is responsible for maleness in male? हाँ जी करो जल्दी से आंसर। और जिसने अभी तक भैया वो शेयर का और वो लाइक का बटन नहीं दबाया है तो मेरे लाडलों जल्दी से उस बटन को प्रेस कर देना ताकि आपके सभी दोस्तों साथियों तक क्लास जरूर पहुंच जाए। और इसी के साथ मेलनेस, यानी कि जो हम कहते हैं कि पुरुषों के अंदर मेल के जो कैरेक्टर्स हैं वो किस क्रोमोसोम की वजह से आते हैं, तो आप सबको पता है मैम क्या आंसर हो जाएगा, एक्स वाई। अगर हम कह रहे हैं एक्स एक्स तो एक्स एक्स का मतलब होता है फीमेल के लिए जो हम गुणसूत्र का प्रयोग करते हैं, एक्स वाई का मतलब होता है मेल्स के लिए यानी कि पुरुषों के लिए। Gregor John Mendel is famous for propounding what? Gregor John Mendel किसको प्रतिपादित करने के लिए प्रसिद्ध हैं भाई, जल्दी से बताओ। राधे राधे, चलिए चलो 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 जल्दी से आंसर करो एक बार। मैम ग्रेगर जॉन मेंडल ने क्या दिया था? अरे बाबा ये आनुवांशिकता के जनक हैं, इन्होंने क्या दिया था मैम? इन्होंने हेरिडिटी के सिद्धांत दिए थे, यानी कि आनुवांशिकता के तीन नियम इन्होंने यहाँ पर दिए थे। पहला मैडम लॉ ऑफ डोमिनेंस, सुन लेना इसको, लॉ ऑफ डोमिनेंस का सिद्धांत। दूसरा इन्होंने दिया था सेग्रीगेशन का लॉ, और तीसरा दिया था इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट वाला लॉ, किस प्रकार से आपके जीन इंडिपेंडेंटली असॉर्ट हो जाते हैं। ठीक है, इसी को कहा जाता है कि किस तरीके से ग्रेगर जॉन मेंडल साहब ने तीन सिद्धांत दिए थे आनुवांशिकता के, इसी को, इन्हीं को कहा जाता है जनक। किसका? आनुवांशिकता का जनक कहा जाता है। देखो कितना प्यारा आंसर किया है ना, ऐसे ही तुम्हें सारे आंसर करने हैं। कोडिंग सेगमेंट ऑफ डीएनए को क्या कहते हैं? एक्सॉन या इंट्रॉन, म्यूटॉन या कोडॉन? जल्दी से आंसर करो, लगा दो मैम तुक्का है ना, तुम तो तुक्के में एक्सपर्ट हो गए हो सारे। जल्दी से आंसर लगाओ, यहाँ पर क्या सही उत्तर होगा मैम? कोडिंग और जो बेसिकली सेगमेंट होता है, हमारे पास ये डीएनए है, इस डीएनए में से हमें बनाना है एक सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। ठीक है, इस डीएनए में से भी अगर मैं देखूँ ना तो देखो एक सेगमेंट होता है कोडिंग का, दूसरा होता है नॉन कोडिंग का। जो कोडिंग वाला होता है उसको हम एक्सॉन के नाम से जानते हैं, और फिर आता है मैडम इंट्रॉन, इंट्रॉन को हम नॉन कोडिंग के नाम से जानते हैं। ऐसे ही एक एक्सॉन फिर एक इंट्रॉन, तो एक्सॉन जहां पर भी दिख जाए समझ जाना कि ये कोडिंग सेगमेंट की बात कर रहा है, यह ही एक्चुअली में कोड कर करके क्या बनाएगा, एक मैसेंजर आरएनए को बनाता है। ठीक है भाई, हाँ जी यही बनाता है। जो आंसर कर रहे हैं इंट्रॉन, मैं बता दूं कि इंट्रॉन वाला पार्ट तो बेटा ये होता है नॉन कोडिंग, ये कोड नहीं करता, इसके जीन्स केवल यहाँ पर रखे रहते हैं। ठीक है, ये केवल सेगमेंट को पूरा करने के लिए होते हैं। वेरी गुड, ए और डी में से कोई ना कोई तो होगा, बिल्कुल सही कह रहे हो। फिर आपका जो एग्जामिनर मार्क्स देता है ना वो भी ऐसे ही सोचता है कि हाँ हाँ आ ही जाएंगे जीरो से हंड्रेड तक कोई ना कोई नंबर तो। चलो जल्दी से आंसर करो एक बार, क्या है मैम यहाँ पर एच वाई वी किसको संदर्भित करता है, जल्दी से बताइए। एच वाई वी यानी कि ह्यूमन, सॉरी एच वाई वी मैं नहीं बताऊंगी, तुम बताओ क्या हो जाएगा यहाँ पर सही आंसर। तो याद रखना जो भी हाई यील्डिंग वेराइटी होती है उसी को कहा जाता है एच वाई वी, ह्यूमन नहीं, हाई यील्डिंग वेराइटी। ठीक है, हाई यील्डिंग मतलब मैम किसी की भी अगर हम बहुत ही ज्यादा उपजाऊ कोई वेराइटी को बना रहे हैं उसको कहा जाता है हाई यील्डिंग वेराइटी, चाहे वो किसी किसी भी चीज की हो, कोई भी फूड क्रॉप हो, उसको हम कह सकते हैं। डीएनए टेस्ट किसके द्वारा डेवलप किया गया था? हाँ जी बिल्कुल सही। देखो कुछ क्वेश्चंस तो ऐसे होते हैं जहाँ किसको आता भी ना हो ना तो वो भी आंसर करता है। हाँ, क्या आंसर होगा यहाँ पर? आप सबने ना सीआईडी देखा होगा, सीआईडी में और डॉक्टर सालू के मिलकर के क्या करते थे, सबसे पहला काम डीएनए टेस्ट करो। वो डीएनए टेस्ट के जनक कौन है? डीएनए टेस्ट जिसको आप डीएनए फिंगरप्रिंटिंग भी कह सकते हो, इसके जनक कौन यहाँ पर कहे जाते हैं, बताइए एक बार जल्दी से। मैम ग्रुप डी का एग्जाम आ गया, बिल्कुल रोहित जी ग्रुप डी की डेट्स आ चुकी हैं, आप बहुत ही शिद्दत से पढ़ाई कर लो, तीन साल बाद आप लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी आई है तो बिल्कुल लूज नहीं करनी है। जो आप लोगों के लिए दो महीने का टाइम है इसे बहुत अच्छे से यूटिलाइज करना है।
चलिए अजय गुड मॉर्निंग, क्या आंसर होगा? वॉटसन और क्रिक। अरे देख लो, कर दिया ना गड़बड़। मैम वॉटसन और क्रिक ने तो डबल हेलिक्स मॉडल दिया था, ठीक है। ग्रेगर जॉन मेंडल ने क्या किया था? मटर के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया था, सिद्धांत दिए थे। डॉक्टर एलिक जेफरेस को कहा जाता है, जो कि डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के जनक है, डीएनए टेस्ट के जनक है। पैटर्नल फिंगरप्रिंटिंग करवाते हो, पैटर्नल टेस्ट करवाते हो, उन सभी के जनक डॉक्टर एलिक जेफरेस को यहाँ पर कहा जाता है। पता नहीं क्या आंसर लगाते हो, है ना। वॉटसन और क्रिक का केवल डबल हेलिक्स मॉडल था। बताइए, the term GM food refers to the food. जो शब्द हम यूज करते हैं कि हमारे पास एक जीएम फूड है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है मैम, वो जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड है। वो कैसा है? जीएम की फुल फॉर्म क्या है? वो जेनेटिकली मॉडिफाइड है, यानी कि हमने उसके जीन्स में कुछ ना कुछ संशोधन किया है, कुछ ना कुछ चेंजेस वहां पर हमने किए हैं, तब जाके वो फूड बना है। जैसे कि जेनेटिकली मॉडिफाइड हम कॉटन को देखते हैं, ठीक है, बैंगन को देखते हैं, ठीक है भाई। जीएम फूड अलग अलग तरीके के चावल बने जा, बनाए जाते हैं, गेहूं बनाए जाते हैं, तो ये सब क्या है? ये सब जेनेटिकली मॉडिफाई करे हैं, चेंज लाया गया है इनके अंदर, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है the hybrid between horse and donkey. मेरे पास एक हॉर्स है और एक डंकी है, मैंने इन दोनों की क्रॉसिंग करवा दी, अब जो ऑफस्प्रिंग बनेगा उसको आप क्या कहोगे? जल्दी से बताओ, उस ऑफस्प्रिंग को आप यहाँ पर क्या कहेंगे? आंसर कर दो एक बार सोच के। मैम दो गलत हो गए, कोई बात नहीं, चलो जल्दी जल्दी से एक बार राइट आंसर करो, यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा। पढ़ाई से मतलब नहीं है, लेकिन बाकी की सारे बातें करवा लो फालतू के। चलो भाई बताओ, hybrid between horse and donkey, ma'am उसको म्यूल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? म्यूल। घोड़े और गधे के बीच में अगर फर्टिलाइजेशन होगा तो पोनी नहीं बनेगी, तो म्यूल बनेगा, ठीक है। और अगर यहीं पर अगर इसकी क्रॉस, ये तो मेल हो गया, अगर हम फीमेल में देखें तो यहाँ पर हिनी बनती है, फीमेल में हिनी की फॉर्मेशन होती है। नेक्स्ट की तरफ आ जाओ, What is the chromosome number in an human ovum? Human ovum में यानी कि जो मानव अंडाशय होता है उसके अंदर कितने क्रोमोसोम्स देखे जाते हैं? What is the number of chromosome in human ovum? बहुत सही भाई, जल्दी से आंसर करो, कितने होते हैं जल्दी जल्दी से। मैम टोटल 46 हैं, बिल्कुल सही। मैम टोटल क्रोमोसोम कितने हमारे पास? 46। जब ये डिवाइड होते हैं, दो दो में अलग अलग टूटे, स्पर्म में अलग, ओवम में अलग, तो 23 स्पर्म में चले गए, 23 ओवम में चले गए। क्या आंसर में है? नन ऑफ दीज यहाँ पर सही हो जाएगा। क्रोमोसोम का नंबर पूछ रहा है, ठीक है, हाँ बहुत सही। क्रोमोसोम का नंबर पूछ रहा है, कितना हो जाएगा यहाँ पे? मैम टोटल 23 नंबर यहाँ पर हो जाएगा। बहुत सही, नंबर पूछा है बेटा, नंबर 24 कहाँ से हो गया ये बताओ।
Next, genes the heredity units are located in, gene जो वंश, वंशानुगत इकाइयां हैं यह कहाँ पर उपस्थित होती हैं, यह कहाँ पर उपस्थित होती हैं जीन्स? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में, क्रोमोसोम में, लाइसोसोम्स में या फिर सेल मेम्ब्रेन के अंदर? वेरी गुड, तेईस जोड़ी, हाँ जी। तो नंबर ही तो पूछा था हमसे, नंबर बता दिया मैडम हमने। चलो, कहाँ पर पाई जाती है मैम जीन्स है? हमने तो बहुत ही एक सिंपल सी बात पढ़ी है कि यह हमारे पास एक गुणसूत्र है, इसी गुणसूत्र के अंदर क्या पाए जाते हैं मैम? इसके अंदर ही डीएनए होता है। तो यानी कि एक्चुअली में जो डीएनए है उसी के अंदर तो जीन्स है, इस क्रोमोसोम में आपका यह डीएनए होगा, ठीक है। और इस डीएनए को अगर मैं खोल दूं तो यहाँ पर ये कुछ इस प्रकार से जीन दिखाई देते हैं। तो दीज आर जीन्स, ये मैडम डीएनए है और ये मैम क्रोमोसोम है, तो इसको कहा जाएगा क्रोमोसोम। यहाँ पर अगर ऑप्शन में डीएनए होता तो मैं आंसर लगा देती डीएनए, बट आंसर क्या है, ऑप्शन क्या है, क्रोमोसोम, तो क्या लगाओगे, क्रोमोसोम। इसका यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पे आओ। The drone in honey bee, मधुमक्खी में ना तीन तरीके की ऑफस्प्रिंग्स देखी जाती है, तीन तरीके के मेंबर्स देखे जाते हैं। एक ड्रोन है, एक रानी होती है क्वीन बी कहते हैं, और तीसरी होती है आपकी जो वर्कर बीज होती हैं। आपसे कह रहा है क्वीन में से ड्रोन और वर्कर, ये तीन होती है ना, इसमें से ये बताओ ड्रोन कैसी होती है, ड्रोन क्या फर्टाइल है, मेल है, फीमेल है, किस प्रकार की यह ड्रोन यहाँ पर देखी जाती है? अरविंद्र जी बहुत ही जल्दी स्टार्ट होगी, एक बार आप इस क्वेश्चन का जल्दी से आंसर कर दीजिए, क्या यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा, आप लोगों को समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत कोई परेशानी हो ना तो यहीं पर ऑफलाइन कमेंट कर दिया करो, क्लास के बाद जो आपके क्लास में कमेंट्स होते हैं उनको कर दिया करो, या फिर आप डाउट यहाँ पर भी पूछ सकते हो, ठीक है। परेशानी में मत रहना, फर्टाइल फीमेल नहीं होगी, क्या होगा मैम, फर्टाइल मेल होती है। ड्रोन अकेला ऐसा होता है जो कि फर्टाइल मेल होता है। जो क्वीन है ना वो एक बार इस ड्रोन के साथ फर्टिलाइजेशन करती है और उसके बाद इस ड्रोन की डेथ हो जाती है। बाद में जितने भी बनते हैं वो आपके अलग अलग तरीके से वर्कर बीज बाकी का काम संभालती हैं। तो आपसे पूछ लिया जाए कि मैम ड्रोन कैसी है, तो ड्रोन फर्टाइल है, यानी कि यह ईजिली रिप्रोडक्शन कर सकती है, इसके गैमीट्स की फॉर्मेशन होती है, और यह मेल है, यह फीमेल नहीं है, ठीक है। अकेला मेल है, देखो वर्कर भी सारी क्या होती है, फीमेल होती है, और महारानी भी क्या है मधुमक्खियों में, यह भी मैम फीमेल है। अकेला आदमी कौन है यहाँ पर, ड्रोन है, फर्टाइल है, यही फर्टिलाइजेशन करने के बाद इसकी मृत्यु हो जाएगी। आओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्परिवर्तन सिद्धांत द्वारा प्रस्तावित किया गया था, the mutation theory was proposed by, सोच के बताना, म्यूटेशन का नाम तो हमने पढ़ लिया था, किसने दिया था, बैटसन ने, लेकिन मैम इसकी थ्योरी किसने दी थी, इसकी थ्योरी किसने दी थी? तुक्के नहीं लग रहे, अब आंसर नहीं दूंगा। अच्छा, बायोमोलिक्यूल चैप्टर भी करा दो, बायोमोलिक्यूल ठीक है, चलो बायोमोलिक्यूल्स भी करा देंगे, वैसे एक बार करवाया हुआ है, लेकिन एक बार वापस से इसके सारे क्वेश्चंस आपको रिवाइज करवा दिए जाएंगे, कोई इशू नहीं है। बहुत ही सही जयंत कुमार कह रहे हैं। अच्छा यार तुम लोग ना मुझे मजबूर कर देते हो कि क्या कह रहा है मैम, म्यूटेशन की थ्योरी किसने दी थी? ह्यूगो डी व्रीस साहब ने दी थी, कोई दूसरा आंसर मत लगा देना, ठीक है। किसने दी थी? ह्यूगो डी व्रीस साहब ने थ्योरी दी थी। नाम किसने दिया था उत्परिवर्तन? वो मैम बेटसन ने दिया था। उत्परिवर्तन अचानक से हुए डीएनए के अंदर चेंजेस को ही हम यह कहते हैं। निम्न में से किसके लिए बीटी बीज विस्तारित किया गया था भाई, सोच के बताओ। बीटी क्या है मैम? देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर जेनेटिक्स बायोमोलिक्यूल्स बायोमोली उसकी बायोटेक की बात कर रहे हो तो बेसिलस थुरिनजीनसिस, ये एक बैक्टीरिया है। बेसिलस थुरिनजीनसिस ये एक बैक्टीरिया है, ठीक है। इसी के तौर पर हम जो भी बीटी का शब्द यूज करते हैं ये जेनेटिकली मॉडिफाइड है। किसके लिए? बीटी कॉटन के लिए, बीटी कपास के लिए हम यूज करते हैं। एक बीटी ब्रिंजल भी बना था, बीटी बैंगन भी बना था, और एक आपकी बीटी कॉटन, बीटी कॉटन बहुत ही फेमस यहाँ पर दोनों ही देखे जाते हैं कि बेसिलस थुरिनजीनसिस की मॉडिफिकेशन के बाद जो बना दैट इज बीटी कॉटन या बीटी ब्रिंजल। और बीटी की फुल फॉर्म पूछ ले तो बेसिलस थुरिनजीनसिस यहाँ पर लिख देना बिना किसी डाउट के, right. Next question, which of the following was the first antibiotic which was discovered by Alexander Fleming? जल्दी से बताओ एक बार। Which of the following was the first antibiotic discovered by Alexander Fleming in 1928? सबसे पहली एंटीबायोटिक मैम हमें सोचना ही नहीं है, हमें यहाँ पर ज्यादा डिटेल में जाना ही नहीं है, सोचना ही नहीं है, है ना। बहुत सही। क्या हो जाएगा मैम? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग साहब। अच्छा एक चीज और, सबसे पहली एंटीबायोटिक आप हमेशा बता देते हो कि किसने बनाई थी, फ्लेमिंग साहब ने बनाई थी। इन्हें नोबेल प्राइज भी मिला था, किसके लिए? पेनिसिलिन के लिए। इन्होंने कब बनाई थी? 1928 में। बट पेनिसिलिन एक्चुअली में क्या है, तो पेनिसिलिन की जब आप बात करोगे तो मैम ये एक्चुअली में ना एक फंगस है, एक फंगस है यानी कि कवक है। इसका पूरा नाम क्या है? पेनिसिलियम नोटेटम। लिख लेना पेनिसिलियम नोटेटम। ये कब इन्होंने खोज करी थी मैम? एक्चुअली में ना एक काम तो एक बैक्टीरिया के ऊपर कर रहे थे, एक जीवाणु के ऊपर काम कर रहे थे, बट इनकी जो कल्चर प्लेट थी उस कल्चर प्लेट पे इन्हें अचानक से क्या दिखाई दिया, उस कल्चर प्लेट पे इन्हें दिखाई दिया कि यार यहाँ पर मैं बैक्टीरिया को ग्रो करना चाह रहा हूँ, लेकिन अचानक से कपास की ग्रोथ यहाँ पर देखी जा रही है। और जब इन्हें कपास दिखाई दिया और उससे बैक्टीरिया क्या हुआ, मर गया, तब इन्हें समझ में आया कि हाँ जी इसी को मैं एंटीबायोटिक कह सकता हूँ, यानी कि अगेंस्ट लाइफ। एक ऐसा जीवाणु, एक ऐसा सूक्ष्म जीव जो किसी अन्य सूक्ष्म जीव को मारने का कार्य करता है। मैम इसी को क्या कहा जाता है? एंटीबायोटिक कहा जाता है। तो पहली एंटीबायोटिक का क्या नाम पड़ा मैम? पेनिसिलिन, यहाँ पर इसका नाम पड़ा था। इसको भी आप लोगों को इंपॉर्टेंट मार्क करके याद रखना है। बहुत सुंदर, चलो आगे बढ़ते हैं, एक बार ध्यान देना भाई, आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा देखते हैं कि ma'am who among the following gave the theory of natural selection. निम्न में से किसने प्राकृतिक चयन का सिद्धांत दिया था? थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, तुम समझते हो नेचर उसको सिलेक्ट करती है जो फिट होता है, प्रकृति भी उसी का साथ देती है जो फिट होता है मैम। तो थ्योरी नेचुरल सिलेक्शन की किसने दी थी? किसने दी थी मैम? लेमार्क ने दी थी नेचुरल सिलेक्शन की थ्योरी, ठीक है।
आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The process of transfer of heredity character from one generation to another, उसको हम क्या कहेंगे? वंशानुगत चरित्र के एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरण की प्रक्रिया को किस रूप में जाना जाता है? करिए जल्दी से आंसर। चलो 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 जल्दी से आंसर करो। नहीं पता, अरे हाँ एक सेकेंड, इसका पीछे वाले क्वेश्चन का आंसर आपका जो था वो था आपका डार्विन, ठीक है, लमार्क नहीं, डार्विन मैंने शायद गलत मार्क कर दिया, उसमें होगा आपका डार्विन यहाँ पर, ठीक है। डार्विन ने natural selection, origin of species, इन सब की थ्योरी यहाँ पर दी थी, ठीक, high yielding variety. Next question की तरफ बढ़ते हैं जल्दी से। मैम क्या यहाँ पर होगा कि वंशानुगत चरित्र के एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में, आपने देखा होगा ना कि आपके सारे कैरेक्टर्स, कभी आपने देखा है कि आपको कई लोगों ने बोला होगा कि आप अपने पापा की तरह लगते हो या आप अपनी मम्मी की तरह लगते हो, तो ऐसा क्यों? आपके अंदर कुछ ना कुछ गुण तो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में आए हैं, आपके पेरेंट्स से आपके अंदर देखे गए हैं, उन्हीं को हम क्या कहते हैं, उन्हीं का ट्रांसफर हम यहाँ पर क्या कहते हैं मैम, जेनेटिक्स, आनुवांशिकी के अंदर पढ़ते हैं। अगर मैं आपसे बोलूं कि एक्चुअली में ये आनुवांशिकी है क्या, तो आप बोलोगे मैम ये दो चीजों का मिश्रण है। इसके अंदर हम एक तो देखते हैं हेरिडिटी और दूसरा देखते हैं वेरिएशन। हेरिडिटी और वेरिएशन मतलब क्या है? हेरिडिटी मतलब किस तरीके से आपके अंदर गुण अपने माता-पिता से अप, आपके अंदर आ रहे हैं, ठीक मैम, इसको हम हेरिडिटी कहेंगे, किस तरीके से ट्रांसफर हो रहा है कैरेक्टर्स का, इसको आप लिख सकते हो कैरेक्टर्स का ट्रांसफर हेरिडिटी कहलाता है। लेकिन गुण तो मैम ट्रांसफर हो गए, बट क्या ऐसा है कि मेरा भाई मेरी बहन हम सभी हूबहू सेम दिखाई दे रहे हैं, हम जुड़वा तो नहीं है। इसीलिए उसमें याद रखना कि कुछ ना कुछ वेरिएशन, कुछ डिग्री तक चेंजेस देखने को मिलते हैं, इसीलिए आपकी शक्ल कुछ हद तक आपके भाई बहन माता पिता से मिलती है, बट कंप्लीटली नहीं मिलती। कंप्लीटली तब मिलेगी जब या तो जुड़वा हूं या फिर मैं आपका क्लोन बना दूं, जैसा मैंने आपको बताया था, ठीक है। हाँ, अब इधर उधर की बातें मत करो। वेरिएशन क्या होता है ma'am? The degree of change. और जब भी हम जेनेटिक्स की बात करते हैं तो वहां पर कुछ डिग्री ऑफ चेंज जरूर देखने को मिलता है। इसीलिए जेनेटिक्स का मतलब क्या है? हेरिडिटी प्लस वेरिएशन, दोनों ही चीजें किसके अंदर पढ़ेंगे? आनुवांशिकी के अंदर पढ़ेंगे। इसके जनक मैंने आपको बता ही दिए, जी जे मेंडल यहाँ पर हो जाएंगे। बताओ जल्दी से, मेरी बात सबको क्लियर हो गई? जीन टू जीन होगा मैम, जीन्स क्यों नहीं होगा? देखो जीन्स इसलिए नहीं होगा मैम, आपसे प्रोसेस पूछ रही है, द प्रोसेस ऑफ ट्रांसफर। मैंने ये नहीं पूछा कि किसके थ्रू ट्रांसफर होता है। अगर मैं पूछती कि भाई किसके थ्रू आपके एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक जो कैरेक्टर्स हैं वो ट्रांसफर होते हैं, आप आंसर बिल्कुल लगाते जीन्स। लेकिन मैंने आपसे पूछा है उस प्रक्रिया को बताओ, तो प्रक्रिया तो मैम जेनेटिक्स है ना, इसी प्रक्रिया के द्वारा एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के अंदर जो कैरेक्टर्स का ट्रांसमिशन होता है वह देखा जाता है। Is that clear?
चलो बात समझ में आई। इसी के साथ साथ भाई थोड़ा सा ध्यान और देना मैम, अगर आप लोग सीरियस हो RRB NTPC CBT 2 phase के लिए तो आपके लिए अड्डा 24/7 एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी लेकर आए। 65 टोटल टेस्ट आप लोगों के लिए अड्डा के स्टोर पर 65 टोटल टेस्ट अवेलेबल करवा दिए गए हैं और मात्र तीन सौ इक्कीस रुपए में। ये आपको कब मिलेंगे? जब आप स्टोर पर जाओगे और कोड यूज करोगे वाई तीन सौ सत्तर, यानी कि इस कोड को लगाते ही आप लोगों के लिए डायरेक्ट 77% का डिस्काउंट हो जाएगा। वाई तीन सौ सत्तर को आपको अप्लाई करना है और केवल और केवल ये 65 टोटल टेस्ट, और ये टेस्ट मैम ऐसे वैसे नहीं है, अगर आप तैयारी करो तो बेस्ट कंटेंट और बहुत ही अच्छे सिलेक्टिव क्वेश्चंस हैं जो आपके आने के लिए बहुत ज़्यादा चांसेस आपके एग्जाम में देखे गए हैं। तो आप सभी इस काम को जरूर करिएगा कि ntpc cbt 2 के लिए जिसको भी तैयारी करनी है मैम, इन टेस्ट को जरूर अवेल करना अगर आपकी इस टाइम पर तैयारी पूरी है। अगर आप लोगों की तैयारी पूरी है तो आप लोग बिल्कुल जाइएगा अड्डा 24/7 के स्टोर पर और वहां पर आपको यह टेस्ट अवेल हो जाएंगे। वहां पर आपने सिर्फ यह कोड अप्लाई करना है वाई तीन सौ सत्तर। आप जैसे ही इसे अप्लाई करोगे आपके लिए पैंसठ टोटल फ्री टेस्ट आपको अवेल हो जाएंगे। कितने में? केवल मैम तीन सौ इक्कीस रुपए में। अच्छा, अगर आप लोग बिल्कुल तैयारी नहीं, इस टाइम आप में से कई ऐसे होंगे जिन्होंने बिल्कुल नहीं करी होगी, जो सिर्फ फेज 1 दे के बैठ गए होंगे, उन्हें उम्मीद नहीं होगी कि उनका हो जाएगा, या किसी भी प्रकार से अगर आपकी नहीं हुई है तैयारी, तो आप लोग Railways का रिवीजन बैच इनरोल कर सकते हो। इस रिवीजन बैच के अंदर आप लोग थर्टी फर्स्ट दिसंबर से, ये इकतीस दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, और कितने बजे से? सुबह ग्यारह बजे से शाम को छह बजे तक। ये ntpc cbt 2 के लिए बेटा रिवीजन बैच है। इस बैच के अंदर, चलो इस बैच के अंदर आपका पूरा रिवीजन होगा, आपकी लाइव क्लासेस होंगी, आपके लिए जितने भी रिकॉर्डेड सेशंस होंगे अगर आप लाइव नहीं ले पाते वो भी अवेलेबल होंगे, प्लस आपको प्रॉपर काउंसलिंग भी यहाँ पर करवाई जाएगी, ठीक है। आ, ठीक है, ठीक है, ठीक है भाई। तो मैम यह भी यहाँ पर रहेगा मात्र नौ सौ उन्नीस रुपए में। और ये नौ सौ उन्नीस कब होगा? जब आप कोड अप्लाई करोगे वाई तीन सौ सत्तर। मैम का कोड याद रखना, आप किसी भी प्रोडक्ट के लिए अगर अप्लाई करते हो फ्लैट 77% डिस्काउंट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अजय, आपने कौन सा कोर्स परचेज किया था मुझे आप ये बताओ। क्लासेस बिकॉज ऑलमोस्ट चालू हो चुकी हैं। ये वाला बैच भी आप देख रहे हो कि इकतीस दिसंबर से स्टार्ट होगा, तो आपकी क्लासेस ऑन टाइम इसमें स्टार्ट करवा दी जाएंगी, ठीक है। हाँ जी, आपने अजय कौन सा कोर्स परचेज किया था मुझे आप एक बार बता दो। इस कोर्स में रिवीजन रहेगा पूरी तरीके से, जिसने नहीं पढ़ा या जिसने पढ़ के पुराना और उसके बाद उसको रिवीजन का टाइम नहीं मिला है, डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इतना काम करना। इस रिवीजन बैच में मैं भी आपको कराऊंगी, आप देख रहे हो वर्षा मैम भी हैं, अभिषेक सर भी हैं और अतुल सर भी हैं, मतलब सभी टीचर्स आपको बेस्ट टू बेस्ट यहाँ पर इस कोर्स के अंदर देखने को मिलेंगे। तो आप सभी इस कोर्स को एनरोल कर सकते हो मात्र केवल नौ सौ उन्नीस रुपए में। पूरा cbt 2 का रिवीजन यहाँ पर आपका हो जाएगा। और इसी के साथ एक चीज और कि अगर पूरे रेलवे के एग्जाम यानी कि आप ग्रुप डी की भी प्रिपरेशन कर रहे हो, ठीक है, आपको पता है cbt 2 भी आपको देना है और आने वाले जो भी एग्जाम्स हैं पूरे एक साल तक रेलवे में कहीं नहीं जाना, सिर्फ भैया यहीं पर रहना है, क्योंकि मैम इस महापैक के अंदर 12 महीने तक बाइलिंगुअल है, हमें दिक्कत नहीं होगी, इंग्लिश में हिंदी में हमें किताबें भी मिल रही हैं और इसी के साथ 12 महीने तक ये कोर्स आपका एक्टिव रहेगा। ठीक है, 12 महीने तक कोर्स एक्टिव रहेगा। जितनी भी टेस्ट सीरीज हैं, लाइव क्लासेस हैं, वीडियो कोर्सेज हैं, ई बुक्स हैं, ये सभी आपको यहाँ पर मिलेंगे और रेलवे के आने वाले एक साल में जितने भी एग्जाम्स हैं वो सभी कवर हो जाएंगे मात्र तेरह सौ अस्सी रुपये में। मैम यहाँ पर भी, यहाँ पर भी हमें सिर्फ और सिर्फ एक कोड अप्लाई करना है जिसको क्या कहेंगे, वाई तीन सौ सत्तर। कोड क्या है मैम का, वाई तीन सौ सत्तर। अब आप अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो सबसे पहली चीज, चाहे महापैक हो चाहे वो cbt 2, देखो मैं जो अपनी तरफ से सजेस्ट करूंगी ना, मैं जो अपनी तरफ से आप लोगों को सजेस्ट करूंगी वो ये रहेगा कि आप लोग एक तो रेलवे अगर पूरे साल के लिए तैयारी कर रहे हो तो महापैक जरूर लेना, और इसके साथ साथ cbt 2 की जो भी तैयारी कर रहे हैं वो इस मेंस रिवीजन बैच में जरूर एनरोल करना, क्योंकि बहुत ही शानदार तरीके से हर एक टीचर आपको यहाँ पर पढ़ाने वाला है। ठीक है, हाँ, तो एक बार जरूर विजिट करना Adda247 के स्टोर पर, और जितने भी यहाँ पर आप लोगों के लिए बैचेस हैं इन सभी में आपको जो फायदेमंद लगता है जरूर एनरोल करिए। डिस्काउंट के लिए आप कूपन कोड अप्लाई कर सकते हो वाई तीन सौ सत्तर, इस कोड को मत भूलना। मैम की क्लास जैसे डेली चलती है वैसे ही चलेगी रोज सुबह ग्यारह बजे, यही मिलेंगे आपसे सेम टाइम सेम जगह पर। चलो हाँ, अभी आपके जितने जेनेटिक्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो मैंने आज आपको करवाए। अब मुझे जल्दी से एक बात ये भी बताओ कि आप में से कितने लोग चाहते हो कि जेनेटिक्स को डिटेल में थ्योरी वाइज पढ़ाया जाए, कितने लोग चाहते हो जल्दी से बताओ। मैम का बर्थडे निकल गया, अब नहीं आ रहा, मैम का बर्थडे आएगा अगले साल। चलो जल्दी से बताओ कितने लोग चाहते हो कि मैम जेनेटिक्स को डिटेल में करवाया जाए। अगर आप लोग चाहते हो तो कल के सेशन में बिल्कुल डिटेल से, बिल्कुल बेसिक से एक बार जेनेटिक्स को शुरू कर लेंगे, वरना फिर हम शुरू करते हैं एक नए टॉपिक को। और cbt 2 के लिए मेंस रिवीजन बैच जरूर आप लोगों को इनरोल करना है। अच्छा, मैम का बर्थडे आता है अगस्त में, ठीक है, सेवनटीन अगस्त, अभी तो नहीं है तो निकल चुका। अब आप लोग अपना अपना बर्थडे मनाओ और एग्जाम की तैयारी करो अच्छे से। चलिए, नहीं ऐसा तो नहीं होगा, मैं इसको एक बार और पता करवा लूंगी, लेकिन ऐसा नहीं है, जीडी का आपका स्टार्ट हुआ था, ठीक है। चलो अब मुझे जल्दी से बताओ एक बार मैम करवा दें क्या? हाँ, all the very best Chandradev ji, exam बढ़िया करके आना भाई। चलो कल से जेनेटिक्स शुरू करवा दें, जल्दी से बता दो मैम, अगर चाहते हो तो बिल्कुल करवा देंगे जेनेटिक्स का बिल्कुल बेसिक से, वरना फिर नए टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। अगर आप लोग चाहते हो तो मुझे क्लास के ऑफलाइन सेक्शन में कमेंट जरूर कर देना, क्लास ओवर होने के बाद आप लोगों के लिए कमेंट सेक्शन ओपन रहेगा, उसमें ऑफलाइन कमेंट ज़रूर करना कि अगर आपको चाहिए मैम कोई नया टॉपिक या फिर इसी की डिटेल्ड थ्योरी। और इसके साथ जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो हम आपको करवा ही रहे हैं। अड्डा 24/7 के स्टोर पर ज़रूर विजिट करें और सब्सक्राइब कर लें SSC Adda247 को। इसी के साथ भाई आज के सेशन को यहीं तक रखते हैं। अगर करवाना है तो मुझे ऑफलाइन कमेंट कर देना, वैसे तो मुझे दिख रहा है बहुत लोगों के आंसर्स आ रहे हैं। यस, चलो तो बिल्कुल कल से ना बेसिक से एक बार जेनेटिक्स तुम्हें जल्दी से रिवाइज करवा के इसके डिसऑर्डर्स और करवा दूंगी। यस मैम करवा दो, ठीक है चलो डन। ठीक है, मोस्टली स्टूडेंट्स के आंसर मेजोरिटी में यस आ रहे हैं, तो कल पढ़ेंगे भाई जेनेटिक्स बेसिक से डिटेल से। इकोसिस्टम तो अभी करवाया था डोरेमोन मैंने, हाँ। चलिए आज के सेशन को भाई यहीं तक रखते हैं। क्लास कैसी लगी जरूर बताइएगा। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।